गुरुकुल के इस व्याख्यान श्रृंखला में आप सब लोगों का स्वागत है। मित्रों, मैं doctor Pankaj Kumar Mishra Saint Stephen's College में संस्कृत विभाग में एसोसिएट प्रोफेसर हूं और एक बार आपके सामने फिर से मैं संस्कृत लिंग्विस्टिक्स के ऊपर अपना व्याख्यान लेकर के उपस्थित हूं। मित्रों, इससे पूर्व हम लोगों ने भाषा की उत्पत्ति के विषय में चर्चा की और जैसा कि मुझे स्मरण में है कि उस भाषा की उत्पत्ति के संदर्भ में हमने लगभग नौ सिद्धांतों की व्याख्या की थी और उस सिद्धांतों में जो आखिरी दो सिद्धांत थे वो सिद्धांत थे संपर्क सिद्धांत, कॉन्टैक्ट थियरी, और दैवी सिद्धांत, डिवाइन थियरी। हमने यह भी चर्चा की थी कि उन दोनों सिद्धांतों के ऊपर यदि मनोयोग से प्रयास किया जाए तो भाषा की उत्पत्ति की हम तार्किक व्याख्या प्रस्तुत कर सकते हैं। क्योंकि संपर्क सिद्धांत का जहां तक अर्थ है, हम ऐसा जरूर कहेंगे कि संपर्क सिद्धांत ने भाषा को शब्द प्रदान किया। संपर्क सिद्धांत ने भाषा के लिए शब्दकोश का निर्माण किया। हर बार लोग मिलते होंगे, नई ध्वनियां आती होंगी, उन ध्वनियों को पकड़ के तदनुसार वे बोलने का प्रयास करते होंगे और हर बार जो नए नए प्रयास से जो शब्द निकलते होंगे उस शब्द ने हमें हमारी भाषा को समृद्ध बनाया। लेकिन जो भाषा की उत्पत्ति की समग्रता है, उन सारी समग्रता को दैवी सिद्धांत के माध्यम से समझे जाने का सार्थक प्रयास होना चाहिए। हम किसी मिरेकल की बात नहीं करते, हम किसी जादू की बात नहीं कर रहे यहां पर, या यहां किसी भी प्रकार के एक्शन रिएक्शन की बातें नहीं हो रही है, बल्कि एक स्वाभाविक प्रक्रिया है जिस स्वाभाविक प्रक्रिया के लिए हमें कहीं घर से निकलना नहीं पड़ता है। शिशु जन्म ग्रहण करता है, जन्म ग्रहण के साथ ही स्वाभाविक प्रक्रिया के अधीन उनके मुंह से रोना आता है और कोई बच्चा मुंह खोल करके रोता है, कोई लिप्स सटा करके मां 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 करके रोता है। इसी प्रकार हर प्रकार की नई नई ध्वनियां, नए नए बच्चे, नए नए स्वर हमारे सामने आते हैं और उनसे हम शब्द ग्रहण कर सकते हैं, कर लेते हैं।
इसीलिए यहां पर यह कहना, भाषा की उत्पत्ति का मूल ही यही है। यहां पर ऐसा नहीं है कि किसी जगह बैठ करके राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ होगा और एक एक व्यक्ति ने चार्ट निकाल करके कहा होगा कि अब इसके लिए यह शब्द बनाओ, इसके लिए यह शब्द बनाओ। यह तो मनुष्य के विकास की अवस्था है जिसमें नए नए शब्द आते चले गए, जुड़ते चले गए और भाषा समृद्ध होती चली गई और तब जाकर के Sanskrit जो है विश्व की समृद्धतम भाषा है। इतने अधिक शब्द, इतने अधिक इतने अधिक क्रियापद, उपसर्ग, प्रत्यय आदि को बना करके जो शब्दों की अपार संख्या है वो केवल और केवल इसी प्रक्रिया के अंतर्गत है। इसीलिए दैवी सिद्धांत पर विमर्श करें और दैवी सिद्धांत पर चलें। लेकिन मित्रों, इसके बाद जो मैं आज के सामने, आज आपके सामने नया विषय लेकर के आया हूं वह है क्लासिफिकेशन ऑफ लैंग्वेज, भाषा का वर्गीकरण। मूल विषय क्या है जरा इसे समझें। विश्व में अनंत भाषाएं हैं, अनंत लोग हैं, भिन्न भिन्न प्रदेश है, भौगोलिक अवस्था भिन्न है, भौगोलिक क्रिया प्रक्रिया और प्रतिक्रिया भिन्न है, हमारा आचार व्यवहार, हमारा चिंतन भिन्न है और इन सारी चीजों का प्रभाव हमारी भाषा के ऊपर पड़ता है। हमने बार बार कहा है, हम लोग उष्ण कटिबंध में हैं, हम लोग एक गर्मी गर्म प्रदेश के लोग हैं और उसमें हमारे जितने भी वोकल कॉर्ड्स हैं, हमारे जो वाक यंत्र हैं, वो पूरे खुले हुए आपको मिलेंगे। अर्थात जितने भी वर्ण हैं उन सारे वर्णों का तदनुरूप हम उच्चारण कर पाने में सक्षम हैं। यह हम भारतीयों की विशेषता है। लेकिन यही अगर आप शीत कटिबंध वाले देश में चले जाएं, आप यूरोपियन कंट्रीज में चले जाएं, आप अमेरिका में चले जाएं, आप कनाडा में चले जाएं, जहां पर कि आपको 10 डिग्री 20 डिग्री तक टेम्परेचर जाता है, वहां के लोगों के जो मसल्स होते हैं, जो खास करके जो मुख विवार और ये जो वोकल कॉर्ड्स होते हैं, वो बड़े ही संकुचित होते हैं। इसलिए पूरे पूरे शब्द का पूरा उनके द्वारा उच्चारण कर पाना मुश्किल होता है। प्रश्न ये नहीं है कि मैं ये कह रहा हूं कि वो हमसे हीन है या मैं ये स्थापित करने के प्रयास कर रहा हूं कि हम लोग सर्वोच्च हैं। प्रश्न यह है कि वह जब भाषा बोलेंगे और हम जब भाषा बोलेंगे तो उस भाषा को बोलने में हमारे वोकल कॉर्ड्स उसके नियंत्रित करते हैं। आप स्वयं देखें, हम लोग कवर्ग और चवर्ग का उच्चारण करते हैं। मित्रों, कवर्ग और चवर्ग का जो पांचवां वर्ण है, मुझे नहीं लग रहा कि यह उच्चारण कर पाना सबके लिए सहज होता है। पूरे विश्व में जो भारतेतर जो देश है उनको कहिए पांचवां वर्ण बोलने के लिए, वो नहीं बोल पाएंगे स्वतंत्र रूप से। जैसे क, ख, ग, घ, ङ, इवन भारतवर्ष में भी इसके अलग अलग उच्चारण हैं। च, छ, ज, झ, ञ, इसके भी उच्चारण आपको भिन्न मिलेंगे। आप लोग स्वयं सोच करके देखिएगा, ङा और या कितने लोग बोल पाते, नहीं बोलते। हम नहीं बोल पाते, हम नहीं बोलते, उसके पीछे रीजन यह है कि हम सीख गलत लिए हैं, लेकिन हमें वो सामर्थ्य है कि हम उन वर्णों का उच्चारण सही रूप में कर लेंगे। लेकिन यही उच्चारण यदि विदेश के लोग करेंगे तो उनको मुश्किल है, नहीं हो पाएंगे, क्योंकि उनके जो मसल्स हैं, उनके जो पूरे के पूरे जो तंत्रिकाएं हैं, वे तंत्रिकाएं पूर्ण विकसित नहीं होती, संकुचित होती हैं शीत प्रदेश के कारण। अब यही आकर के प्रश्न उत्पन्न होता है कि भाषा में इस प्रकार की विविधता होनी है तो क्यों होनी है, होती है तो क्यों होती है, क्या कारण है कि ये सारे की सारी, अगर दैवी भाषा हमने कहा, दैवी सिद्धांत के आधार पर हमने भाषा की उत्पत्ति की चर्चा की, तब तो फिर पूरे विश्व की एक भाषा होनी चाहिए। नहीं, ये कतई नहीं दैवी सिद्धांत कहता है कि पूरे विश्व की भाषा का निर्माण, बल्कि हर प्रदेश की जो अपनी भाषा जब पहली बार बनी है तो वो दैवी सिद्धांत के अंतर्गत वो सारी भाषा उत्पन्न हुई है। एक क्षण के लिए हम कहें कि यदि हिब्रू भाषा है और जिस प्रदेश में हिब्रू भाषा बोली जाती है उस प्रदेश में जब प्रथम बार हिब्रू भाषा मुंह से निकली होगी या प्रथम बार उस प्रदेश के लोगों ने जब अपने मुंह से भाषा बोला बोली होगी, तो वो जो प्रथम बार है वो दैवी है। दैवी का यह मतलब नहीं कि भारत के भगवान ने कुछ बनाया और अमेरिका के भगवान ने कुछ बनाया, नहीं। जिस जिस प्रदेश में जो जो नई भाषा होगी, पहली बार वो भाषा जब निकली होगी तो वो डिवाइन है, वो दैवी है। इसलिए किसी एक भाषा के अंतर्गत डिवाइन थियरी को का आरोपण नहीं होना चाहिए। तो जो हमने बातें की कि अगर यह सिद्धांत मान लें कि गॉड ने क्रिएट किया लैंग्वेज को, तब तो पूरे विश्व का एक लैंग्वेज होना चाहिए था। उसी के क्रम में हमने कहा कि नहीं, वहां पर डिवाइन का यह अर्थ नहीं लेना चाहिए। लेकिन पूरे विश्व की एक भाषा नहीं है, हर प्रदेश की अलग अलग भाषा है। लेकिन हम लोग बैठे बैठे यहां कर लेते हैं कि अरे भाई, अब अंग्रेजी और Sanskrit में बहुत समानता है। भाई अंग्रेजी में देखो, वहां पर हम कहते हैं ब्रदर, यहां Sanskrit में भ्रातृ है। पिता के लिए पीटर कहते हैं, यहां पितृ है। माता के लिए मदर कहते हैं, यहां मातृ है। ई आर, इधर का त्रिच और वहां का ई आर, देखिए सिमिलैरिटी है। हम लोग भी कहते हैं कि स्वेद पसीने को, वहां देखिए कहते हैं स्वेट। कैमल, क्रमेल आदि ऐसे असंख्य शब्द हैं जो उस भाषा में भी विकृत रूप में है, हमारी भाषा में एक स्वतंत्र, एक कह सकते हैं परिष्कृत रूप में है। लेकिन साम्य है, क्यों है, कैसे है, तो इसके लिए आवश्यकता पड़ती है क्लासिफिकेशन ऑफ लैंग्वेज की। इसके लिए आवश्यकता पड़ती है भाषा के वर्गीकरण की। हम कुछ समानता के आधार पर कुछ भाषा को एक कैटेगरी में मान लेते हैं। जैसे हम आप सभी जानते हैं, जो उत्तर भारत की क्षेत्रीय भाषा है वो क्षेत्रीय भाषा कोई भी हो, चाहे वो ब्रज हो, अवधि हो, भोजपुरी हो, मैथिली हो, अंगिका, वज्जिका, मग, मगधी, मगही, इन सारी भाषाओं को जब हम सुनते हैं तो जो ये भाषा नहीं भी बोलते हैं लेकिन हिंदी बोलते हैं तो उनको वो भाषा अत्यंत सरलता से समझ में आ जाती है। और जब भाषा वो समझ में आती है तो हम फिर क्या कहते हैं? हम कहते हैं कि भाई लग रहा है कि इस भाषा के ऊपर में हिंदी का इन्फ्लुएंस है। मित्रों, मैं स्थापित नहीं कर रहा हूं कि उन भाषाओं के ऊपर में हिंदी का इन्फ्लुएंस है, लेकिन हम एक ये जानने की कोशिश करते हैं, अपनी बुद्धि से उसका समाधान निकालने का प्रयास करते हैं, और तब हम कहते हैं कि अच्छा ये सारे के सारे जो है ना, ये नॉर्थ इंडियन लैंग्वेज जो है वो एक ग्रुप से बिलोंग करती है, क्योंकि कुछ प्रकृति है दोनों भाषाओं की, इन सारी भाषाओं की जो मेल खाती है। लेकिन वहीं जब हम दक्षिण भारत की भाषा जाते हैं, कन्नड़ है, तेलुगु है, तमिल है, इसके साथ आ, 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 मलयालम है, अब ये सारी जब भाषाएं आती हैं तो उनका और हिंदी के साथ कोई सामंजस्य नहीं होता। तो इसीलिए हम कहते हैं कि नहीं, ये भाषा जो है हिंदी से मेल नहीं खाते हैं, तो इनके लिए एक अलग फोल्डर बनाओ, एक अलग एक इनके लिए आप सेक्शन बनाओ, क्लासिफाइड वहां कर दिया, ये क्लासिफिकेशन हो गया। तो इस तरह विश्व की जितनी भाषाएं हैं उन भाषाओं की सिमिलैरिटी, डिसिमिलैरिटी को ध्यान में रखते हुए, साम्य और वैषम्य को ध्यान में रखते हुए भाषाओं का वर्गीकरण किया भाषा वैज्ञानिकों ने। अब इससे पहले की भाषा के वर्गीकरण की बात हम करें, ये क्यों भाषा के वर्गीकरण की आवश्यकता पड़ी, इसका प्रयोजन क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, उसके लिए देखिए कुछ प्रश्न है कि भाई विश्व की भाषा एक है या अनेक है? यदि अनेक तो उनकी संख्या क्या है? यदि उनकी ढेर सारी संख्या है तो उसमें समानता और विषमता क्या है? उन समानता और विषमता के आधार क्या हैं? और जो भी आधार हैं तो इन आधारों के आधार पर कितने समूह हैं या कितने वर्ग हैं? इन्हीं प्रश्न के समाधान में, इन्हीं प्रश्न के उत्तर के अन्वेषण में भाषा के वर्गीकरण की आवश्यकता पड़ी, जिसको कि हमने अपनी व्याख्या में इससे पूर्व भी आपको स्पष्ट किया भूमिका में। लेकिन जो दूसरा प्रश्न है कि यदि अनेक है तो संख्या कितनी है? भाई आप स्वयं सोचें, भारत में क्यों, मैं भारत ही नहीं पूरे विश्व की भाषा की हम बात कर रहे हैं, फिर हम भारत की बात करेंगे, फिर Sanskrit की बात करेंगे। अनेक भाषा है और अनेक भाषा है तो उनकी संख्या कम, उनकी संख्या कितनी है? मित्रों ये तो बड़ा एक व्यापक प्रश्न है, ये सर्वेक्षण का प्रश्न है कि विश्व की कितनी भाषा है। आप लोग स्वयं अपने अपने ग्रंथ में जाकर के देखें, इवन आप गूगल जाकर के करके देखेंगे तो हर एक नए चैप्टर में, हर एक नए पेज पे आपको भाषाओं की संख्या अनंत दिखाई देगी, कहीं पे कुछ, कहीं पे कुछ, कहीं कुछ। मतलब आज भी भाषा कितनी बोली जाती है इनकी पूरी तरह से गिनती नहीं है, उनका सर्वेक्षण नहीं है, अंतर लोगों में आता है। उसके पीछे कारण यह है कि कई लोगों ने भाषा की परिभाषा अपनी बनाई कि हम किसे भाषा कहेंगे या किसे बोली कहेंगे। क्या केवल किसी एक भौगोलिक प्रदेश में दस लोग रहते हैं और उन दस लोगों में बोली जाने वाली जो भाषा है, क्या हम उनको भाषा कहेंगे? प्रश्न यह नहीं है कि भाषा कहेंगे या नहीं कहेंगे। हम तो यहाँ पर इस विषय को लेकर के चल रहे हैं कि जहाँ जहाँ चाहे दस ही लोग अन्य भाषाओं से भिन्न किसी ध्वनि के माध्यम से अगर अपने इंटेंशन का आदान प्रदान कर रहा है तो वह भी एक भाषा है और उस रूप में भाषा की गिनती होनी चाहिए। तदनुसार हमने आपके सामने प्रयास किया है, एक लिस्ट लेकर के मैं उपस्थित हूँ और तदनुसार देखेंगे कि विश्व में जो भाषा की संख्या है वो सिक्स नाइन वन टू, छह हजार नौ सौ बारह है भाषा की संख्या। अब यहाँ पर 6912 है, आप इसको ये नहीं मान लें कि 6912 ही भाषा है, हम इसको लगभग 7000 भी कह सकते हैं। हो सकता है कि भाषा वैज्ञानिक जो सर्वेक्षण की एक प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया के अंतर्गत कुछ भाषा को ना गिना जाए तो लोग कहेंगे कि नहीं भाई उनहत्तर सौ ही भाषा है, ये बारह भाषा जो है इसको गिनती मत करो। और यह क्यों संभावना उत्पन्न होती है मित्रों, एक चीज को ध्यान रखेंगे, जिस प्रकार भारतवर्ष में विदेशी भाषाओं का प्रभाव बढ़ा है, जिस प्रकार भारतवर्ष में विदेशी भाषा का वर्चस्व बढ़ा है, और नाम के साथ हम लें कि जिस प्रकार इंग्लिश ने अपनी माया में हम सबको जकड़ लिया है, अगर यही स्थिति बनी रही तो आने वाली जो 21वीं सदी है, भारत के 200 से अधिक भाषाएँ कहीं विलुप्त ना हो जाए। हर क्षेत्रीय भाषा आज संघर्ष कर रही है अपनी भाषा को, अपनी उस भाषा को बचाने के लिए हर क्षेत्र के लोग संघर्ष कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि आने वाली जो पीढ़ी है, जो कमिंग जनरेशन है, वो अपनी जो मातृभाषा है या अपनी जो क्षेत्रीय भाषा है, उस भाषा का प्रयोग अपनी बोलचाल में नहीं कर रहा है। इसीलिए हम कह रहे हैं कि यदि यह स्थिति बनी रही तो आने वाली जो 21वीं शताब्दी है वह भाषा के लिए सबसे भयावह स्वरूप लेकर के आने वाली है। अस्तु, ये तो मेरी टिप्पणी है, मेरी चिंता है भाषा को लेकर के। लेकिन इस विषय पर आए जो 6912 कहा, भारतवर्ष में देखेंगे कि कुल भाषाओं की संख्या 179, 119 से है, लेकिन हमने प्लस के बाद 780 दिया है, ये 780 बोलियाँ कही गई है। मतलब मैंने स्पष्ट कहा, देखिए ये भाषा वैज्ञानिक, ये जो लिंग्विस्टिक सर्वे है उसके अंतर्गत ये बात आई है कि 179 जो है वो भाषा है और 780 जो है वह बोली है। मित्रों, यह भी एक संघर्ष का विषय है। मैंने अभी आपसे कहा कि अपने चेष्टा, अपने इंटेंशन, अपने मन की बात को दूसरे तक पहुंचाने के लिए दस लोग किसी एक प्रदेश विशेष में मिलकर के अगर किसी ध्वनि विशेष का प्रयोग करते हैं तो हमें उसे भी भाषा कहना चाहिए, हमें उसे भी लैंग्वेज समझना चाहिए। मैं तो समझता हूं कि बोली का स्वरूप होना ही नहीं चाहिए, जो भी कोई बोलने वाले होते हैं वो सारी की सारी भाषा होती है। लेकिन भाषा वैज्ञानिक जो चिंतन है उसके अंतर्गत भाषा और बोली में एक स्पष्टता दिखाई गई है, अलग अलग करके दिखाया गया है। तदनुसार 179 लैंग्वेज जो है, जो भाषा है, जो जिसको भाषा कहा गया, और 780 ऐसे हैं जिनको कि बोली कहा गया। मैं समझता हूं कि बोली कहने के पीछे सबसे बड़ा रीजन ये है कि जिनमें साहित्य नहीं है, जिनका व्याकरण नहीं है, जिनका लिखित रूप नहीं है, इस कारण से ऐसी भाषाओं को बोली कह दिया गया। लेकिन वह जो 179 है, इसका साहित्य है, इसका लिखित रूप होगा, इसको लोग ज़्यादा संख्या में बोलने वाले होंगे। ज़्यादा संख्या से तात्पर्य है दस हजार से अधिक लोग जहां बोलते हैं हम उनको भाषा कह लेते हैं। इसके साथ जो एक संवैधानिक स्वरूप है, ये कोई नई जानकारी नहीं है, ये 22 संवैधानिक भाषा है और ये 22 के 22 संवैधानिक भाषाओं को हम आप 13 लिपियों में लिखते हैं, अर्थात इन 22 के 22 भाषा की लिपि है। उसी प्रकार 179 भाषा की लिपि होगी, इसीलिए 179 को भाषा कहा गया हो। लेकिन इस सब में जो सबसे उत्साहवर्धक चीज यह है, अगर 179 हमने इस तरह से अगर आप देखें तो भारतवर्ष जो है पूरे विश्व में दूसरे नंबर पे है जहां पर की भाषाई विविधता देखी जाती है। सर्वाधिक जो भाषाई विविधता देखी गई है वो पापुआ न्यू गिनी में, जो आपके नीचे नाम में लिखा हुआ है पापुआ न्यू गिनी, ये एक, एक, एक छोटा सा एक द्वीप समूह है जहां पर की आठ सौ उनचालीस विविध प्रकार की भाषा या बोलियों, या कह सकते हैं कि अलग-अलग प्रकार के लोग अलग-अलग रूप स्वरूप में बोलते हैं, तो उसकी कुल संख्या आठ सौ उनचालीस है, 839। भारतवर्ष जो है दूसरे नंबर पे है। तो अब आते हैं कि यह संख्या आई और हमने चर्चा की 6912। हमारा फोकस है Sanskrit लिंग्विस्टिक्स के ऊपर में, हम Sanskrit लिंग्विस्टिक्स की बात करते हैं। तदनुसार Sanskrit एकमात्र अपने आप में एक भाषा है। मित्रों, इसको लेकर के कई प्रकार की चिंताएं प्रकट होती है और कई सारे ऐसे पाश्चात्य विद्वान हैं जिन्होंने Sanskrit के लिए तो बड़ा ही विचित्र सा टर्म प्रयोग कर दिया है, कर दिया था और उसे मृत भाषा तक का स्वरूप दे दिया गया, जो सर्वाधिक दुखद था। हम यह भी विश्लेषण करेंगे कि हम मृत भाषा किसे कहें और जीवित भाषा किसे कहें। तदनुसार इस भाषा की संख्या की दृष्टि से हमने आपके सामने वही चीज प्रकट किया है। अब देखेंगे कि मृत और जीवित रूप में, और ये इसलिए हमें हमारे मैंने विशेष रूप से इसे बनाया है कि Sanskrit को लेकर के जो ये जो विवाद और ये जो प्रतिवाद, ये जो एक विरोध स्वर जो कुछ विदेशियों ने किया है वो दुखद है और उसका प्रतिकार भी हम अपने इन्हीं तर्कों के आधार पर देंगे। मित्रों, सबसे जरूरी है कि भाषा की जागृतता के लिए कोई भाषा जागृत या कोई भाषा जीवित क्यों और कैसे कहलाती है, वो इस आधार पर कहलाती है कि सबसे पहले तो उसे बोलने वाले लोगों लोग हों, और जैसा हमने कहा कि दस हजार से ज्यादा बोलने वाले लोग हों। आज अगर सर्वे करवाया जाए तो मैं समझता हूं कि पूरे भारतवर्ष में दस लाख से ज्यादा लोग होंगे जो Sanskrit बोलने वाले हैं। प्रश्न यह है कि Sanskrit बोलने के पीछे ऐसा क्या होता है। अगर आप हमारे पास प्रश्न पूछेंगे कि भाई आप एक भाषा का नाम लें जिस भाषा को आप बोलते हैं, तो उस स्थिति में क्या होता है कि हम छूटते ही कह देते हैं कि भाई तमिल या हिंदी या अपनी जो जो जिसमें हम अपनी शिक्षा दीक्षा ग्रहण करते हैं, या कहीं कहीं प्रादेशिक अनुराग के कारण हम उस भाषा का नाम ले लेते हैं। लेकिन भिन्न भिन्न प्रदेश के व्यक्ति, पूरे भारतवर्ष के व्यक्ति, भारतवर्ष ही नहीं पूरे विश्व के ऐसे व्यक्ति जो Sanskrit जानते हैं, वे Sanskrit में बोलते हैं, Sanskrit में कम्युनिकेट करते हैं, टेलीफोन पे Sanskrit में बात करते हैं। और, और देखिए, मैंने पहले भी कह रखा है कि भारत विश्व के अधिकांश विश्वविद्यालयों में Sanskrit की पढ़ाई होती है, इनमें जर्नल्स निकलते हैं, इनमें पत्रिकाएं आती है, शोध पत्र निकलते हैं, अखबार निकलते हैं, समाचार पढ़े जाते हैं, समाचार दिए जाते हैं, रेडियो टीवी दोनों जगह से। इसके साथ ही छात्रों की अपार संख्या है, इसमें रिसर्च हो रहा है। क्या ऐसी भाषा को मृत भाषा कहा जाना चाहिए? नहीं, ऐसी भाषा कभी भी मृत भाषा नहीं होती, ना हो सकती है। Sanskrit जिसने जो आज भी अन्य भाषाओं को उपकृत कर रहा है, आज भी जब पारिभाषिक शब्दावली सरकारी संस्थानों में बनाए जाते हैं तो संस्कृत भाषा का आश्रय लिया जाता है, Sanskrit से वो शब्द ग्रहण किए जाते हैं, तब जाकर के हम अपने को समृद्ध करते हैं उस भाषा में। तो कैसे ये भाषा मृत होगी? क्यों इसको मृत कहा जाएगा? हमें इस षड्यंत्र का एकजुट से, एक स्वर से प्रतिकार करना चाहिए। इसीलिए हमने नीचे कहा जीवित, और यह जीवित है। Sanskrit एक पूरी तरह से सजीव भाषा है, और सजीव भाषा विश्व की सबसे प्राचीन काव्य कृति के साथ आज भी प्रतिवर्ष एक से एक महाकवि हो रहे हैं, कविता लिखे जा रहे हैं, साहित्य लिखे जा रहे हैं, गद्य लिखे जा रहे हैं, पद्य लिखे जा रहे हैं, और ऐसे विद्वान पुरस्कृत भी हो रहे हैं। इसीलिए यह भाषा जीवित है। हर प्रकार हर वर्ष हम नए नए पाठ्यक्रम का निर्माण करते हैं कि ये छात्र हमारे पढ़े, इसलिए यह संस्कृत भाषा जीवित है। और तो और जो आने आने वाली जो नई शिक्षा नीति है, इस नई शिक्षा नीति ने, नई शिक्षा नीति का पूरा का पूरा मॉडल ही Sanskrit बेस्ड है।
मित्रों, पूरी शिक्षा नीति में नहीं कुछ नहीं कुछ तो 25 बार संस्कृत शब्द का प्रयोग है। भाषा के नाम पे संस्कृत शब्द लिखा हुआ है। तो मॉडल जो है पूरे के पूरे जो नई शिक्षा नीति का, वो भी हमारी प्राचीन जो ज्ञान विज्ञान की परंपरा रही है उस पर आधारित है, और उस ज्ञान विज्ञान की परंपरा के लिए जो समुद्र है वह संस्कृत भाषा है। मित्रों, जो एक कमेंट है, ये कमेंट आ, हमारे लिए ज़्यादा जरूरी है सुनना, और इस कमेंट को आ, बोलने वाले हैं, एक लिंग्विस्टिक्स की किताब है, उसमें ये कमेंट हमने देखा, इसलिए हमने सोचा कि मैं आपसे शेयर करूं, और वह है एम श्रीमन नारायण मूर्ति जी का। कमेंट क्या है, जरा इसको ध्यान से हम लोग जानें। वो मृत और जीवित की परिभाषा कर रहे हैं। कह रहे when a language ceases for any reason whatsoever to be spoken by the great majority of persons within its areas, it is said to be dead. If it is spoken, it is termed living. No problem, Sanskrit के प्रति इस पर कोई आघात नहीं है। संस्कृत लिविंग भाषा है, जीवित भाषा है, क्योंकि क्लियर है, if it is spoken it is termed living. Yes, it is spoken. आगे बढ़ें, लेकिन sometimes a language like Hebrew, Hebrew classical, Armenian, Old Church Slavic, Latin, Sanskrit, etc. may long survive as an instrument of communication among certain classes, notably among the learned. But this type of survival is purely artificial because the language in question is rigidly restricted to its old forms. ये कह के एक इशारा किया, एग्जाम्पल में संस्कृत नाम दे करके उन्होंने ये बताने की कोशिश की कि संस्कृत को आर्टिफिशियली हम लोग सर्वाइव किए हुए हैं। No, not at all, it is not true. Sanskrit is not artificial and Sanskrit is, Sanskrit is not spoken by some particular community और सम पर्टिकुलर स्कूल। आज आप पूरे भारतवर्ष में जाकर के देखें कि संस्कृत के प्रति एक क्रांति है। जो लोग संस्कृत से घृणा करते थे वे लोग भी अपने लोगों, अपनी, अपने ज्ञान को संस्कृत के माध्यम से बढ़ाने का प्रयास करते हैं। इसलिए संस्कृत को इस उदाहरण से हमें बाहर निकालना चाहिए, इस उदाहरण से बाहर निकालना है। अब आते हैं कि ये तो हमने मृत और जीवित का आपके सामने स्वरूप रखा। संस्कृत के संदर्भ में इस स्वरूप को पहले से ही निकाल दिया जाना चाहिए, चूंकि हम संस्कृत के छात्र हैं, हम संस्कृत को पढ़ने और पढ़ाने वाले हैं, इसलिए हमारा यह भी दायित्व होता है कि संस्कृत के विपरीत यदि कोई विचारधारा कहीं चल रही होती है तो उसका हमें खंडन करना चाहिए। और इसलिए यह वाक्य हमने आप लोगों के सामने लाया कि संस्कृत कोई 10, 20, 25 लोगों के द्वारा बोली जाने वाली आदिम भाषा नहीं है कि वो भाषा आज नहीं बोली जाती, आज भी भाषा बोली जाती है। आज भी सर्वत्र इसमें लाखों कॉम्पिटिशन्स होते हैं, क्विज होते हैं, स्पीचेज होते हैं, रेसिटेशन होते हैं, डिबेट होते हैं, स्टोरी राइटिंग होती है, ये सारे कॉम्पिटिशन होते हैं। और वो केवल और केवल स्कूल लेवल पे नहीं, कॉलेज लेवल पे नहीं, यूनिवर्सिटी लेवल पे नहीं, स्टेट लेवल पे नहीं, पूरे के पूरे राष्ट्रीय स्तर पर होते हैं और राष्ट्र से भी आप बाहर निकलें, इंटरनेशनल सेमिनार्स, मैं समझता हूं जितना संस्कृत भाषा में इंटरनेशनल सेमिनार्स होते हैं उतने शायद किसी अन्य भाषा में नहीं होती है। For the language, not in language, इस भाषा के लिए जितने सेमिनार होते हैं उतना किसी और भाषा के लिए सेमिनार नहीं होता। इसलिए संस्कृत सदैव जीवित भाषा है। और वाल्मीकि ने कहा है रामायण के बारे में कि यावत् स्थास्यन्ति गिरयः सरितश्च महीतले तावद् रामायणी कथा लोकेषु प्रचरिष्यति। मैं उसी को इसी अंदाज में कहना चाहूंगा कि यावत् स्थास्यन्ति गिरयः सरितश्च महीतले तावत् संस्कृत भाषा लोकेषु प्रचरिष्यति। मित्रों, जो वर्गीकरण का दूसरा जो अभी चर्चा में है मूल विषय है, हम दो प्रकार से भाषाओं का वर्गीकरण करते हैं, आकृति मूलक वर्गीकरण, पारिवारिक वर्गीकरण। आकृति मूलक वर्गीकरण को देखें, मॉर्फोलॉजिकल या सिंटैक्टिकल इंग्लिश में टर्म होता है। पारिवारिक, इनको हम ऐतिहासिक भी कहते हैं, इसीलिए इनका जीनियोलॉजिकल और हिस्टोरिकल है। आकृति मूलक क्या है? जैसा मॉर्फोलॉजी है कि भाषा की संरचना, शब्द की संरचना की समानता को ध्यान में रख करके कि अगर संस्कृत में शब्दों की संरचना उपसर्ग, धातु और प्रत्ययों के आधार पर है तो इस प्रकार की प्रक्रिया और किन-किन भाषाओं में होती है, और क्या कोई भाषा इस प्रक्रिया को फॉलो करते हैं जहां पर प्रीफिक्स और सफिक्स के माध्यम से शब्दों का निर्माण होता है। दूसरी ओर जो पारिवारिक है, वो पारिवारिक क्या है कि वो उसी, जैसे अभी हम लोग चर्चा करते हैं कि जो इंडियन लैंग्वेजेज है, अगर भारत को एक पूरा परिवार मानेंगे तो उस आधार पर भारत में बोली जाने वाली सारी भाषाएं उस परिवार के अंग होंगे। लेकिन ध्यान रखेंगे कि यह जो पारिवारिक वर्गीकरण है यह किसी देश के आधार पर नहीं है, बल्कि भाषाई क्षेत्र में विभाजन कर दिया गया है। ऑस्ट्रेलियाई कर दिया जाएगा, इंडो यूरोपियन कर जा, कर दिया जाएगा। अब जब आप इंडो यूरोपियन के भी भीतर आएंगे तो इंडो आर्यन कर दिया जाएगा, ईरानियन कर दिया जाएगा। अर्थात ये सारे के सारे जो वर्गीकरण है, जब हम अपनी अपनी अग, अगली व्याख्या जब इस पर लाएंगे तो उनमें इन सारे वर्गीकरणों की समुचित व्याख्या हम पूरे के पूरे ग्राफ के साथ और पूरे पूरे उस क्लासिफिकेशन के साथ आपके सामने हम प्रस्तुत करेंगे। लेकिन किसी भी भाषा को की जो आइडेंटिफाई किया जाता है, उसका जो आइडेंटिफिकेशन है, उसका जो अभिज्ञान है, उन अभिज्ञान को के लिए अगर हम साम्य और वैषम्य की दृष्टि से बात करें तो उनकी आकृति अर्थात संरचना के आधार पर हम उनका अभिज्ञान करते हैं, और या नहीं तो वह किस फैमिली से बिलोंग करता है उसके ऊपर वर्गीकरण करते हैं। मित्रों, तो ये हमने क्लासिफिकेशन ऑफ लैंग्वेज की बात आपके सामने प्रस्तुत की और इसके अंतर्गत हम आकृति मूलक और पारिवारिक पारिवारिक मूलक इन दोनों दो शब्दों को आपके सामने इंट्रोड्यूस किया। आगे जब भी कभी हम अपना नया व्याख्यान लेकर के प्रस्तुत होंगे, हम अपनी चर्चा इन विषयों पर आगे बढ़ाएंगे और संस्कृत भाषा को इस वर्गीकरण के आधार पर समझने का प्रयास करेंगे। मित्रों, आप लोगों ने ध्यान से सुना, आपकी प्रतिक्रिया की सदैव प्रतीक्षा रहती है।
आपकी प्रतिक्रिया हमें कुछ नया करने के लिए प्रेरित करती है, इसलिए आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग जरूर कमेंट करें। इसे सुनने के बाद आप लोगों ने आज अत्यंत ध्यान से सुना, इसलिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।